हेलो दोस्तों, welcome back Aarya vns। दोस्तों आज हम बनाएंगे paneer Ke Pakoda. दोस्तों आज मेरी वॉइस थोड़ी चेंज लग रही होगी क्योंकि मुझे थोड़ा जुकाम है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ पे मैंने लगभग 500 ग्राम के लगभग paneer लिया है। उसके बड़े-बड़े पीसेस कट कर लेने हैं। सारे पीसेस इक्वल होने चाहिए और पीसेस ना ज़्यादा मोटे होने चाहिए ना ज़्यादा पतले। वैसे आप मोटे रख सकते हैं लेकिन उसका ज़्यादा मोटे होने पे ना थोड़ा फीका फीका सा लगता है। तो अगर पतले पतले स्लाइस काटेंगे तो ज़्यादा ही वो टेस्टी बन के तैयार होते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मैं चक्कू से काट रही हूँ, सब इक्वल साइज के आते हैं ऐसे। तो ऐसे ही हम सारा पीस कट के तैयार कर लेंगे। तो अब ये paneer के टुकड़े कट के तैयार हो चुके हैं। अब हम इस पर थोड़ी सी लाल मिर्च और हल्दी पाउडर चाहें तो आप हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। मैं बस लाल मिर्च और नमक इसके ऊपर से डाल दे रही हूँ ताकि ये फीके नहीं लगेंगे और इसे अच्छे से मिला के रख देंगे। अब मैं यहाँ पे ली हूँ बेसन। बेसन में ऐड कर रही हूँ चावल का आटा, ये ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और साथ ही मैं ले रही हूँ हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक। इसके साथ थोड़ा सा अजवाइन हाथों से क्रश करके इसमें डाल लेंगे और साथ ही इसमें डालेंगे हरी धनिया पत्ती। अगर धनिया पत्ती नहीं है आपके पास हरी वाली तो कस्तूरी मेथी डाल सकते हैं। जो कस्तूरी मेथी का जो पत्ती आती है ना वो वाली, उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसके घोल तैयार कर लेंगे। हम जो ये बैटर बनाएंगे ना ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली। जो हम आलू चप बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही घोल होना चाहिए इसका। तो देखिए अभी हमारा बैटर बनके तैयार हो चुका है। अब हम आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो अभी हमारा बैटर बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब जो हमने paneer के टुकड़े काटे हैं इसे अच्छे से दोनों साइड से कोट कर लेंगे और फिर आराम से इसे तेल में डालेंगे। सब एक एक करके चारों तरफ ध्यान रखें, एक के ऊपर एक ना आए, ऐसे साइड से एक एक करके डालते जाएंगे। कुछ समय बाद जब ये हल्के पक जाएंगे नीचे से तो फिर हम इसे पलट लेंगे। तो आप देख सकते हैं, ये देख के पता चल रहा है कि एक साइड में हल्का गोल्डन हो चुका है। तो अब हम इसे पलटेंगे और फिर ऐसे ही दोनों साइड से हल्का गोल्डन होने तक पका लेंगे। तो अब ये हमारे पकौड़े बनके बिल्कुल तैयार हो चुके हैं, दोनों साइड से इक्वल पक चुके हैं। देख के ये बहुत टेस्टी लग रहे हैं, सच मानिए खाने पे और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट ज़रूर करिएगा। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं हम अगली वीडियो में।